हेलो एवरिवान फाइव शिटार क्रो चैनल पर आपका स्वागत है और मैं आज आप के लिए लेकिया हूँ फीजा की रेसेपी ये मैंने लिया है मेदा तीन कप नाप के लोगे मेदा बेकिंग पौडर मिठा सोडा नमाद बूरा मख्षान और जितना मैंने मेदा लिया था उतना ही में लोगी धाई सेम क्वंटिटी में और इसको अच्छी तरह से करेंगे मिक्स मिक्स करते टेम इस बात का रखेंगे ध्यान कि हम जितना समय इसको मिक्स करने में देंगे ये उतना ही सोब्ड़ और मुलायम हमारा पेष्ट तैयार होगा और पीजा बनाने में हमें असानी रहेगी और पीजा विजाली दार भनेगा तो इसको अच्छी तरह से करते हैं मिक्स ये देख बिल्कुल सोब्ड हो चुका है बेश को मैंने पहले प्राट से रख दिया है और ये देखिए ना ही ज्यादा टाइट है और ना ही ज्यादा लिक्विड है ये मैंने लिए है वेज आप अपनी पसंद की जो भी आप खाना पसंद करते हो वेज ले सकते हो गैस को किया ओन फ्राइविल को मैंने जड़ा दिया है और आज हम बरनाएंगे छोटे-छोटे पीजा जिसको काटने की वी जरूरत नहीं पड़ेगी चमस की सायता से पेष्ट को हमने डाल दिया और इसकी जो छोटी-छोटी से भन के तयार होगी बच्चों को आएगी वोत जिक पसंद क्योंकि उनको एक पीजा पूरा मिल जाएगा और नहीं मेश्ट जाएगा और पूरी तरह से बच्चे इसका यूज कर पाएंगे मैंने काफी सोच ले समझने के बाद यह डिसाइड क्या क्या की छोटी-छोटी पीजा कैसे भनाय जाएगा तो इश लिए मैंने ये फ्राइबल लिया और इस पे हम तयार करेंगे छोटो शोटो पीजा और पीजा बनाते टेम गैस को रखेंगे सलो और ये देखे ये हो गया है तयार और कितनी आसानी से ये निकल गए है तेल की के यूज करने से जो ये हमने छोटो शोटो शोटो पीजा लिये थे ये नीचे से ची तरह से पग गए है और हम दोनों तरब से इसको पटाएंगे पीजा को जिससे उसका टेस्ट और अधिक भून जाएगा तो ये हम एक बार और पीजा बनाएंगे और उधर हमारे वो पीजा दूसरी तरफ से हो जाएंगे तैयार तो ये देखिए इसको अची तरह से फैला देंगे और ये पेश्ट डालते टाइम इस बात का रखेंगे ध्यान की हम थोड़ा कम ही पेश्ट इसमें डाले क्योंगे फूलने के बाद ये फैल जाता है और भार निकल जाता है तो हम इसमें थोड़ी कॉंटिटी रखेंगे क और ये हम ने इसको अच्छे से फैला दिया है और हैस को रखेंगे सलो और इसको पकने के लिए छोड़ देंगे आठ पीजा हमारे बन के एक साथ हो जाएंगे तैयार ये देखिए ये पक्तुके हैं और इस पे हम लगाएंगे अब पीजा सोस ये पिक्की की तरह बन की हुए है तैयार दिखने में ऐसे लग रहे है शोटे शोटे टिक्की की तरह है और ये मैंने लिए है पीजा चट्मी पीजा चट्मी को हम लगाएंगे इस पर भूरिश को अच्छे से देंगे फैला पीजा सोस आप तयार करना चाहें तो दूसरी वीडियो देख सकते हो ये अच्छी तरह से डिस्क्रेप्शन में आपको मिल जाएगा पीजा रेशिती का लिंक और ये मैंने डाल दे इसके उपर चीज सबसे में निश में चीज हम निश में चीज कम डालोंगे तो कि चीज थोड़ा कम ही यूज करेंगे ज्यादा फैली फैली चीज और ये मैंने रखती है पूल सिम्ला मिर्च जो भी सब्जी हमारे पास है पूनी सब्जियों से हमेश को अच्छी तरह से लगा देंगे जो खाने में पसंद हो पनीर के टुकडे लाल सिम्ला मिर्च टमाटर प्याज ये साही जिज मैंने कर ली है और उसी से हम इसको पीजा को करेंगे तैयार ज्यादा समय भी नहीं लगेगा और आप एश्टी पीजा घर पे कर लोगे तैयार और इस पे थोड़ी सी सोच उपर से और डाल देंगे अगर आपको ये तीखा बनाना है अपने लिए या जिश को तीखा पसंद है उस पे हम डालेंगे लाल चिली पाउडर जो हाथ से कुटा हुआ होता है और ये देगे कितनी आसानी से ये पलट जा रहे हैं ये भी थोड़ा सा ज्यादा ही पग्ड़े हैं क्योंकि मैं उदर लग रहे थी उसको पकाने के लिए पीजा पर सब्जी लगाने के लिए जाएंगे तो हम भार से लाया हुआ पीजा फूल जाएंगे इस तरह से आप करिये तैयार और ये मैंने थोड़ा थोड़ा लगा दिया इसके मक्षण ताकि ये निच्चे से चित्रे से हो जाए फ़राई कितने सोफ्ट और इतने टेश्टि भंके हुए थे तैयार जब हमने इसको यूज किया तो ये देखिए पीजा से चित्रे मेरी एक गम गिर गए थी निकल गए थी जादा दवाने से तो ये हमारे हो गया पीजा तैयार ये हम गठ रहे हैं चीज ऐसे ही हमारे आख की जबन के हो जाएंगे तैयार दस मिन्ट पंद्रा मिन्ट ही ये लेंगे पंद्रा दस मिन्ट में दस पंद्रा मिन्ट में ये पक्त हो जाएंगे तैयार यह देखें और उधर हमारे पीज़ा बनके हो गया है तैयार इसको हम रखेंगे धक्तन लगा के ताकि हमारे सब्जी अच्छे से हो जाए फराई अब जो पेश्ट हमारे पास बचा था उसका हम करेंगे एक बड़ा पीज़ा तैयार यह देखें हमें ना तो रोटी बनाने की जुरुत है और ना ही कुछ ना बेलने की बिलकुल कम समय में हम पीज़ा करेंगे तैयार यह देखें तो आप पेश्ट बनाके पीज़ा बना सकते हो उसको रेडिमेंट प्रोटी लाने की या उस प्रोटी की तरह उसको बाटे को बुनने की जुरूरत नहीं पड़ेगी आप एक बार इस तरह से ट्राई करें और खाकर देखें कि कितनी सोब्ट और कितना पीज़ा होता है तैयार तो आज मैंने एक साथ नो पीज़ा किये हैं तैयार यह हमारा बड़ा पीज़ा है जिसको हम पता रहे हैं यह देखें इसको हम निकाल लिया है प्लेट पे और हलका साम अडाल देए इसपे पे तैल आप चाहे तो पिना तैली के यह इसको बना सकते हो लेकिन जो हम तेली तो यह एक मैसे पक्त हो जाएक तैयार क्योंकि हम इसको ओण में नहीं बनाएंगे यह हमारा तवा पीजा जो हम आसानी से अपने तवे पर तैयार कर सकते हैं नहीं हमें ओवन के जो फड़ेगी और नहीं कुछी माइक्रोवेव की तो यह मैंने लगा रहे तीजा सोश और यह लगा दिया है मैंने सब्जिया एक साथ तो भी मुझे पसंद है और यह तीखा बनाएंगे तो इसमें मैंने डाल दी है लाल चिली पाउडर हाथ से पुटा हुआ और इसी के उपर आप हम लगा देंगे खोड़ी सी चीज चीज का मैंने बहुत कम यूज किया है क्योंकि चाज़च चीज जो चिपचिपी हो जाते है मुझे कम पसंद है तो इसलिए मैं यहाँ पर चीज का कम यूज कर रही हूँ आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा चीज डाल सकते हो और इसको भनने के लिए पांच मिन के लिए हम ड़क के रख देंगे यह मैंने लिया है चकुंदर तो थोड़ा सा लगा दिया है पीजा पर ज़्यादा है तयार और अगर आपको यह पीजा पसंद आए तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना और कुछ कमी हो तो आप जरूर बताना की इस में क्या कमी है मैं और क्या सुधार कर सकती हूँ लेकिन वीडियो को लाइक जरूर करना आपके एक लाइक से मेरी वीडियो थोड़े ची आगे चली जाएगी और अभी इस टेम पे मुझे आप लोगों कोई सपोर्ट की जरूर रहता है तो आप मुझे सपोर्ट करिये ताकि मैं आपनी ये रेसिपी आगे शेयर करना